Hello dear students, welcome to any time Padhai academy. कैसे हो गाइस? I hope आप सबकी प्रिपरेशंस बहुत अच्छी चल रही होगी। सो गाइस, मैं हूं विनीत खत्री और आज इस वीडियो में आपको मैं सुनाने वाला हूं एक inspirational story, motivational story जो मुझे भी आज तक काफ़ी मोटिवेट करती है और I hope आपको भी काफ़ी मोटिवेट करने वाली है आपके एग्जाम में अच्छा परफॉर्म करने के लिए और Life में कुछ अच्छा कर जाने के लिए। ये स्टोरी है मेरे एक फ्रेंड की, ठीक है। वो फ्रेंड और मैं, हम दोनों क्या थे, हम इकट्ठे तैयारी करते थे। हम दोनों लाइक बेस्ट फ्रेंड नहीं थे बट लेकिन हम इकट्ठे तैयारी करते थे, एक ही कोचिंग में हम पढ़ते थे कोटा में, उस समय की बात है। And I was in 13, like हम रिपीटर बैच में थे। एंड वो एक बहुत ही फार्मर फैमिली से बिलोंग करता था एंड बिहार से बिलोंग करता था, ही बिलोंग टू बिहार। तो लाइक he told me कि यहाँ पे कोचिंग की फ़ी को भरने के लिए उसके फादर के पास पैसे नहीं थे, तो उन्होंने अपनी पूरी ज़मीन बेच दी थी। पता है आपको, पूरी ज़मीन बेच दी थी। अब I was actually astonished to you know कि यार इतना कोई सेक्रीफाइस कैसे कर सकता है। तो मेरा जो फ्रेंड है उसने बताया कि उसके फादर क्या बोलते थे कि बेटा अगर तेरे लिए कुछ नहीं किया तो ये ज़मीन भी किस काम आएगी। इस तरह का पैशन उसका था। तो मेरा फ्रेंड भी पूरा जज्बे में था, बहुत मेहनत करता था, पूरा फोकस उसका पढ़ाई में होता था। हमारी जो कोचिंग थी, हमारी कोचिंग उस समय मैं आपको क्लियरली बताऊं बंसल क्लासेस थी, हम बंसल क्लासेस में पढ़ते थे। तो हमारी कोचिंग से लगभग मैक्सिमम दूरी पे जितना दूर वो रह सकता था, क्योंकि जितना दूर वो रहेगा उसको पीजी जो मिलेगा, रूम जो मिलेगा वो उतना सस्ता मिलेगा। तो वो उतने सस्ते रूम में रहता था ताकि कॉस्ट बच सके। साइकिल पे आना जाना तो होता ही था, तो काफ़ी दूर रहता था, ठीक है। और उसके अलावा वो रूम भी जो उसने लिया था वो एक मेस के बिल्कुल बगल में लिया था, क्योंकि मेस के बगल में आवाज़ें आती हैं, पर वो कान में रुई लगा के पढ़ता था, कान में रुई लगा के पढ़ता था, सारा होमवर्क कंप्लीट करता था, उसके क्लोज सब कुछ बहुत ही सिंपल, और बेचारे के पास पैसे की काफ़ी कमी रहती थी, पर स्टिल उसका जज्बा इतना ज़बरदस्त था, ठीक है। और उसकी रैंक जो थी वो बहुत अच्छी रैंक आती थी टेस्ट में, मतलब उसका आईआईटी में होना ही था। फिर क्या हुआ, फर्स्ट इंस्टॉलमेंट फी की उसने दे दी थी, हम सब ने दे दी थी। फिर second instalment was due, second instalment देनी थी, तो उसके फादर ने क्या किया, लाइक ज़मीन का जो बाकी पार्ट था उसका पेमेंट जो है वो बैंक में ट्रांसफ़र कराया, ठीक है। तो जो मेरा फ्रेंड है उसने क्या किया, उसने वो पैसा बैंक से निकलवाया और अगले दिन फ़ी जमा करानी थी, और उसने अपना लाइक जो पैसा था वो अपनी कबर्ड में रख दिया, ठीक है। फिर वो उस दिन तो क्लास में आया। Next day what happened was like वो नेक्स्ट डे क्लास में नहीं आया। वो हमेशा कभी भी क्लास मिस नहीं करता था, नेक्स्ट डे क्लास में नहीं आया, उससे अगले दिन भी वो क्लास में नहीं आया। हम उसके काफ़ी अच्छे फ्रेंड थे, तो लाइक we thought कि यार जाते हैं उसके पास एक बार देखने जाते हैं कि कहाँ रह गया, क्या हो गया, क्या नहीं गया। तो when we went to his room, like he was with the books, book पढ़ रहा था, कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर रहा था और उसकी आंखों से आंसू आ रहे थे। He was crying really badly. पता है क्या हुआ था, वो जब क्लास से उस दिन जिस दिन उसने पैसे निकाले थे, वो क्लास से जब वापस पहुंचा तो उसका गेट खुला हुआ था, उसका जो लॉक था वो टूटा हुआ था, किसी ने उसके जो पैसे थे वो चुरा लिए थे।
उसके फादर की ज़मीन का, बिकी हुई ज़मीन का जो पैसा जो फी के लिए जोड़ा गया था, वो पैसा सारा का सारा ख़त्म हो गया था। हमें भी बहुत फील हुई ये चीज़ कि यार ये तो बहुत गड़बड़ हो गई है, वो कैसे पढ़ेगा, क्या करेगा, क्या नहीं करेगा। Then we went to the Bansal classes, हमने बंसल सर से रिक्वेस्ट की, फ़ी काफ़ी उन्होंने कम की और हम स्टूडेंट्स ने भी आपस में से कुछ कुछ पैसा इकट्ठा करके फाइनली उसकी फ़ी को पे किया जो भी बची हुई थी, और बंसल सर ने भी काफ़ी हेल्प की। फाइनली उसका कोर्स पूरा हुआ, फाइनली उसका कोर्स पूरा हुआ। अब अगली बात, फिर हमारे पेपर्स हुए, एग्जाम्स हुए, आईआईटी का एग्जाम हुआ। उस समय जेईई मेंस नहीं होता था, उस समय AIEEE होता था, तो आईआईटी में उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया। हम भी थोड़े शौक थे, आईआईटी में उसका सिलेक्शन नहीं हो पाया, पर AIEEE में उसका सिलेक्शन हो गया। He got a very good rank, जिससे उन्होंने उस स्टूडेंट को, मेरे फ्रेंड को IIIT Hyderabad में कंप्यूटर साइंस मिल गया फाइनली। एंड फाइनली लाइक फिर कई सालों से हम टच में नहीं थे, एंड फ्यू इयर्स बैक हम फेसबुक में आपस में टच में आए, and what I saw, he is now working on Amazon. Amazon में वो वर्क कर रहा है, he is working on Amazon. और उसके पेरेंट्स जो हैं, जो फार्मर थे, उनके साथ उसकी फेसबुक पे जब मैंने पिक देखी, he was with his car, Audi उन्होंने ली थी, तो ऑडी के साथ, वो कार के साथ, अपनी फैमिली के साथ, he was there in USA। वो देख के लिटरली मेरी आंखों में आंसू आ गए, and I was so inspired by the day which happened. And he told me, उसने बोला मुझे कि यार आप लोगों ने, आप सबने बहुत हेल्प की, लेकिन मैं जो मानता हूँ हमारी हेल्प तो कुछ भी नहीं थी। उस फ्रेंड का जो जज्बा था वो एक अलग ही लेवल का था, और फाइनली उसको पता था कि वो पैसे का मीनिंग क्या है। आप में से हम सब पता नहीं कितने स्टूडेंट्स हैं जिनको ये सारी फैसिलिटीज सब कुछ अवेलेबल है, हमारे parents are well to do, सारी फैसिलिटी हमें प्रोवाइड करते हैं, स्टिल हम उतनी मेहनत नहीं करते, हम टेकन फॉर ग्रांटेड मान लेते हैं कि ये सब तो हर पेरेंट्स करते हैं। लेकिन आप समझें कि वो फैसिलिटी हर एक के नसीब में नहीं होती, समझ रहे हो? आप सबको जो चीज़, जो अपॉर्चुनिटी मिली है उसका आपको फायदा उठाना है और कुछ करके दिखाना है, यही सबसे इंपॉर्टेंट है Life के लिए। ओके गाइस, तो बस ऐसे ही बढ़िया से तैयारी करते रहे। बीच बीच में आपको कुछ ऐसी ऐसी Stories सुनाता रहूंगा जो Life में मेरे साथ भी हुई है और मेरे फ्रेंड्स से रिलेटेड भी हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care and love you all.